Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन है उसे प्रेस जरूर कर लें ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास है। आज के वीडियो में बताने वाली हूँ, जी हाँ, मकर संक्रांति 2023 के बारे में। मकर संक्रांति को उत्तरायण भी कहा जाता है। इस टाइम जो है मकर संक्रांति के दिन सूर्य जो है वो उत्तरायण होता है। I mean जो भी ग्रह गोचर होता है उससे निकल के सूर्य उस दिन निकलता है और दिखता है, ऐसे वो ढका हुआ सूर्य जो है वो ढका हुआ रहता है। इस दिन लोग बहुत सारा दान पुण्य करते हैं। तो आज आपको बताऊंगी इस वीडियो में कि आ, मकर संक्रांति जो है वो कब है, चौदह को है या पंद्रह जनवरी को। जी हाँ, चौदह जनवरी को या पंद्रह जनवरी को कब मनाई जाएगी मकर संक्रांति, तो आइए सबसे पहले जानते हैं। मकर संक्रांति 2023 अगले महीने मकर संक्रांति का पर्व मनाया जाएगा। आइए जानते हैं किस तिथि को मनाया जाएगा ये त्यौहार। मकर संक्रांति को जी हाँ तिला सकरात भी कहा जाता है, बहुत जगह सकरात भी कहा जाता है। मकर संक्रांति 2023 तिथि और शुभ मुहूर्त। मकर संक्रांति 2023 मकर संक्रांति की पूरी जानकारी। Makar Sankranti 2023 Date दिसंबर बस कुछ ही दिन दूर है और उसके बाद ही नए साल 2023 यानी कि जनवरी की शुरुआत होगी और इसी महीने में मकर संक्रांति भी आएगी। वही अगर हिंदू कैलेंडर की बात करें तो पौष माह में शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि को मकर संक्रांति का पर्व मनाया जाता है। मकर संक्रांति पर्व के बाद इसे हिंदू धर्म में साल का पहला त्यौहार मनाया जाता है। हालांकि मकर संक्रांति को देश के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग नामों से जाना जाता है। इस दिन ग्रहों के राजा सूर्य धनु राशि को छोड़कर मकर में प्रवेश करते हैं, इसीलिए इसे मकर संक्रांति कहा जाता है। मकर संक्रांति को लोहड़ी, उत्तरायण, खिचड़ी, टिहरी, पोंगल आदि नामों से भी जाना जाता है। इस दिन स्नान, दान और तिल खाने से तिल खाने की परंपरा है। मकर संक्रांति तिथि को लेकर असमंजस। साल 2023 में मकर संक्रांति की तिथि को लेकर लोग असमंजस में हैं। कुछ विद्वानों के अनुसार मकर संक्रांति 2023 में 14 जनवरी को मनाई जाएगी, जबकि अन्य के अनुसार मकर संक्रांति 15 जनवरी को मनाई जाएगी। आइए जानते हैं कि सटीक तारीख कौन सी है।
मकर संक्रांति तिथि और शुभ मुहूर्त। पंचांग के अनुसार 2023 में मकर संक्रांति का पर्व 15 जनवरी दो रविवार को मनाया जाएगा। मकर संक्रांति पुण्यकाल मुहूर्त सवा सात बजे से साढ़े बारह बजे तक, महापुण्यकाल सवा सात बजे से सवा नौ बजे तक रहेगा। क्योंकि इस बार 14 जनवरी को आठ बजकर इक्कीस मिनट से धनु राशि से निकलकर सूर्य मकर राशि में प्रवेश करेगा और सूर्य के मकर राशि में प्रवेश करने पर ही संक्रांति मनाई जाती है। मकर संक्रांति पर दान। मकर संक्रांति को स्नान और दान का पर्व भी कहा जाता है। इस दिन तिथियों और पवित्र नदियों में स्नान का विशेष महत्व है। साथ ही तिल, गुड़, खिचड़ी, फल का दान करने से भी राशि के अनुसार पुण्य मिलता है। ये भी माना जाता है कि इस दिन किए गए दान से सूर्यदेव प्रसन्न होते हैं। ऐसा माना जाता है कि इस अवसर पर दिया गया दान सौ गुना बढ़कर फल देता है। इस दिन शुद्ध घी और कंबल का दान करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। मकर संक्रांति पर खिचड़ी का धार्मिक महत्व। मकर संक्रांति के दिन मान्यता है कि इस दिन सूर्यदेव अपने पुत्र शनि के घर जाते हैं। ज्योतिष शास्त्र में उड़द की दाल को शनिदेव से जोड़ा गया है। ऐसे में इस दिन उड़द की दाल की खिचड़ी खाकर दान करने से सूर्यदेव और शनिदेव की कृपा प्राप्त होती है। साथ ही चावल को चंद्रमा, नमक को शुक्र, हल्दी को बृहस्पति, हरी सब्जी को बुध माना जाता है। वहीं मंगल का संबंध गर्मी से है, इसीलिए मकर संक्रांति पर खिचड़ी खाने से कुंडली में सभी तरह के ग्रहों की स्थिति में सुधार होता है। I hope so आप लोग को हमारा ये मकर संक्रांति वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना। मेरे वीडियो को एंड तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thanks for watching, keep support.